नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुरमीत और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Soul biker. और दोस्तों आज हमारे साथ है Evtric की राइड electric scooter. दोस्तों इसके बारे में हम आज जो है बात करने वाले हैं। बात करेंगे दोस्तों इसके features के बारे में, बात करेंगे इसके dimensions के बारे में, दोस्तों बात करने वाले हैं इसके बैटरी ऑप्शंस के बारे में, बात करेंगे ये जो है On road आपको कितने में अवेलेबल है और तीनों बैटरी ऑप्शन के साथ जो है कितने रुपए में आपके मिल जाती है। बात करेंगे दोस्तों इस गाड़ी की warranty के बारे में। फ्यूचर में रिव्यू वीडियो और Range test video भी आने वाले हैं, तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबा देना, नोटिफिकेशन को ऑल कर देना ताकि मेरे वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिल सके। तो दोस्तों बात करते हैं चाबी के बारे में। चाबी जो है आपको जिस तरह की मिलती है स्मार्ट की है, दो स्मार्ट की आपको इसमें मिलती है और दो जो है फिजिकल की मिलती है। तो स्मार्ट की में आपको क्या क्या मिलता है, चार बटन दिए गए हैं इसके अंदर और चार बटन क्या क्या है। एक है लॉक बटन, सबसे ऊपर जो है लॉक बटन मिलता है। लॉक बटन को दबाएंगे तो एक बार आवाज़ आती है, अनलॉक को बटन को दबाएंगे तो जो है दो बार आवाज़ आती है। और अगर हम नीचे थर्ड वाला बटन दबाएंगे, ये वाला अलार्म वाला, तो इसमें से जो है अलार्म बजता है ताकि अगर आप पार्किंग में हो तो ये गाड़ी जो है आ, मतलब आप ढूंढ सको गाड़ी को, इस तरह के अलार्म जो है इसके अंदर बज जाती है। बात करें दोस्तों चौथे बटन की, जो कि इलेक्ट्रिकल स्टार्ट करने का, इसको दो बार दबाओगे तो ये गाड़ी जो है स्टार्ट भी हो जाती है। कुछ इस तरह से जैसे कि आप देख रहे हैं स्टार्ट ही गाड़ी हो गई है। और इसको जो अगर बंद करना है, रिमोट से चालू करोगे तो रिमोट से बंद होएगी। और जैसा कि देख सकते हैं जो अनलॉक बटन है इसको मैं दो बार दबाऊंगा तो ये गाड़ी जो है बंद भी हो जाती है। तो कुछ इस तरह से जो है स्मार्ट की काम करती है और सारी गाड़ियों में जो है कुछ इस तरह की स्मार्ट की जो है आती है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के dimensions के बारे में। दोस्तों बात करते हैं dimensions के बारे में। दोस्तों डायमेंशन में अगर हम बात करें लेंथ की तो लेंथ आपको मिलती है 1900 mm की। अगर हम बात करें विड्थ की तो विड्थ आपको मिल जाती है 720 mm की। दोस्तों बात की जाए इस गाड़ी की हाइट की तो वो आपको मिलती है 1060 mm की। दोस्तों बात करें इस गाड़ी के व्हील बेस की तो वो है 1330 mm का आपको व्हील बेस देखने को मिल जाता है। और दोस्तों बात करें इस गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस का तो वो आपको मिलता है 180 mm। दोस्तों बात करें इस गाड़ी की पेलोड कैपेसिटी के बारे में तो वो आपको मिलती है 150 किलो की। और हाँ, इस गाड़ी की सीट लेंथ भी जो है मैंने वेबसाइट पर देखी थी जो कि है 800 mm की, जो कि सही है, दो लोगों के लिए सफिशिएंट है। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इस गाड़ी के design के बारे में और design में बात करते हैं फ्रंट पार्ट के बारे में। और सेंटर में आप देख सकते हैं यहाँ पे Evtric का लोगो है ऊपर की तरफ और साइड में जो है आपको एलईडी टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं। और ये जो है ना क्रोम वर्क दिया हुआ है आपको, जो कि काफ़ी सुंदर जो है इस गाड़ी को बना रहा है। मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा। जैसा कि आप इधर भी देख सकते हैं वर्क जो है दिया गया क्रोम का, अंदर की तरफ जो लुक है ना काफ़ी एनहेंस हो जाता है क्रोम से। और हम इंडियंस को क्रोम जो है पसंद भी आता है, हम जो है कार में भी दरवाज़ों के हैंडल वगैरह पर लगाते रहते हैं, तो क्रोम जो है इसमें थोड़ा बहुत दिया गया ताकि लुक जो है एनहेंस हो जाए।
और लोगो अच्छा लग रहा है बेसिकली सेंटर में। और बात की जाए इसके नीचे की तो यहाँ पे जो है एक एयरवेंट दिया गया है, design एलिमेंट दिया है बेसिकली। एयरवेंट इसमें कोई काम नहीं है क्योंकि कुछ ठंडा तो होना नहीं इसके अंदर। बाकी यहाँ पे जो आप गैप देख रहे हैं थोड़ा सा ये इसमें मिलता है आपको। और नीचे बात करें तो यहाँ पे जो है नंबर प्लेट लग जाती है। और दोस्तों बात की जाए यहाँ से नीचे की तो यहाँ आपको जो हेडलैम्प मिलता है ये जो है एलईडी यूनिट है और यहाँ पे मिल जाता है आपको डीआरएल जो कि रात को काफ़ी सुंदर दिखती है। इतनी ज़्यादा ब्राइट नहीं है लेकिन हाँ ठीक ठाक इल्यूमिनेशन है इसका, जैसा कि आप देख रहे हो हल्की हल्की अभी जल रही है। दिन में इतनी विजिबल नहीं है और कैमरा में भी इतना नहीं आ रही है, लेकिन हाँ नेकेड आइज से आपको दिख जाती है। और रात को जो इसका लुक है वो भी सही आता है, डिसेंट आता है। यहाँ पर जो है कुछ क्रोम वर्क दिया गया है जो कि ठीक लग रहा है। और इसके आसपास भी जो है ग्रे कलर की फिनिश दी गई है जो डीआरएल के आसपास, तो वो भी जो है design में काफ़ी अच्छा लग रहा है। बात की जाए दोस्तों इससे नीचे की तो यहाँ पे आपको जो है डिस्क ब्रेक देखने को मिलता है जो कि है 220 mm का। और यहाँ पर जो है Evtric की ब्रांडिंग दी गई है। डिस्क ब्रेक पे भी आपको Evtric की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और अगर हम टायर साइज़ की बात करें तो व्हील साइज़ की बात करें तो ये आपको मिलता है बारह इंच का, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। दस इंच का व्हील जो है मुझे काफ़ी छोटा लगता है, इसमें बारह इंच दिया हुआ है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और आपको फ्रंट में जो है टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं। डिस्क ब्रेक के होने से ब्रेकिंग जो है काफ़ी अच्छी हो जाती है। बात करें दोस्तों साइड की, कि साइड में जो है क्या क्या मिलता है, हम हाँ इसके जो रियर व्यू मिरर है वो छूट गए हैं, तो ये भी जो है आपको बॉडी कलर देखने को मिलता है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और इनसे जो व्यू है वो भी काफ़ी सही आता है, डिसेंट आता है। पीछे का व्यू इसमें अच्छा आपको देखने को मिल जाता है, मुझे काफ़ी सही लगे। हिलते डुलते नहीं है रास्ते में ब्रेकर, मतलब ऐसे अगर थोड़ा सा ख़राब रास्ता तो पूरे शेकी शेकी नहीं होते हैं। काफ़ी सही इसमें आपको जो है व्यू पीछे का मिल जाता है। बात करें साइड की, साइड में आपको क्या क्या मिलता है तो यहाँ आपको देख सकते हैं, यहाँ जो है Evtric का यहाँ पे थोड़ा स्टिकर वगैरह लगाया गया है कुछ इस तरह से, जो कि दिखने में सुंदर ही लग रहा है। और किसी तरह का स्टिकरिंग जो है यहाँ पे नहीं की गई है। यहाँ पे आपको जो है साइड स्टैंड सेंसर दिया गया है जो कि स्टैंड पर लगे होने के बाद जो है थ्रोटल काम नहीं करता, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। फ्लोर बोर्ड एरिया एकदम प्लेन है, किस तरह का हम्प वगैरह नहीं है इसके अंदर। और बात की जाए यहाँ पे तो यहाँ से जो है आप इस गाड़ी में चार्जर जो है कनेक्ट कर सकते हैं। इस गाड़ी में आपको जो है चार्जर की बात किया जाए तो सिक्स एम का चार्जर आता है और चार्जर में इसमें एम साइज़ बढ़ा भी सकते हो वैसे तो। ये जो है Evtric का राइड वेरिएंट है एच एस वाला, हाई स्पीड वाला, तो इसमें अलग अलग चार्जिंग ऑप्शन आते हैं वैसे, लेकिन मैं जो रिकमेंड करूँगा आपको सिक्स एम्पियर का रिकमेंड करूँगा, क्योंकि मैंने सुना है कि ज़्यादा बड़े चार्जर नहीं कि टेन एम के चार्जर से जो है बैटरी पर थोड़ा सा साइड इफेक्ट पड़ जाता है। तो सिक्स एम का चार्जर जो है वेबसाइट पर भी यही लिखा हुआ था, तो जो सिक्स एम का चार्जर है वो सफिशिएंट है आपकी बैटरी को चार्ज करने के लिए, काफ़ी सही मुझे लगता है। यहाँ पर कुछ जो है design एलिमेंट दिया गया है, एयरवेंट सा दिया गया है। और बात की जाए फ्लोर बोर्ड की तो यहाँ पे जो है एक जो पीपा रखने में आ जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती है। और पीछे की बात करें तो यहाँ पर जो है इस गाड़ी का नाम लिखा हुआ है, ब्रांडिंग जो है की गई है स्टिकरिंग के रूप में, Evtric जो है राइड लिखा हुआ है यहाँ पे। और Evtric की ब्रांडिंग जो है आपको सीट कवर पे भी लिखी हुई मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। की बात की जाए दोस्तों यहाँ की तो आपको ग्रेब रेल मिल जाता है जो कि काफ़ी बढ़िया है और बढ़िया है, पकड़ने में आ जाता है, कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। और ये एल्यूमिनियम का है, प्लास्टिक वगैरह का नहीं है। बात की जाए नीचे की तो यहाँ पर आपको सस्पेंशन मिल जाता है और ये स्प्रिंग लोडेड सस्पेंशन है दोस्तों। और पीछे का व्हील भी जो है आपको बारह इंच का देखने को मिलता है।
और अगर हम मोटर की बात करें इस गाड़ी की तो मोटर आपको मिलती है 1200 वोल्ट की। बात की जाए दोस्तों बैटरी की तो बैटरी इसमें जो है यहाँ पे लगी हुई है, जो कि है 48 वोल्ट और 39 एच की। जी हाँ इसमें आपको 60 वोल्ट या 72 वोल्ट की बैटरी नहीं आती है, इसमें 48 वोल्ट और ऑप्शंस भी हैं, जैसे 26 एच पे आप जा सकते हो 31 एच पे जा सकते हो, और ये जो है 39 एच वाला वेरियंट है, जो कि सबसे बड़ा वेरियंट है प्राइस के हिसाब से भी और बैटरी के हिसाब से भी। तो जितनी बड़ी बैटरी उतनी ज़्यादा जो है प्राइस आपको देनी पड़ती है। बात करते हैं दोस्तों रियर सेक्शन की तो जैसा कि आप देख सकते हो ये जो है आपको एलईडी इंडिकेटर देखने को मिल जाता है और यहाँ पर जो है डीआरएल दी गई है, जैसा कि आप देख सकते हैं। लुक में ये जो है काफ़ी अच्छी है, जैसा आगे दी गई है ना उससे थोड़ी सी ब्राइट देखने को लगती है, हो सकता है थोड़ा सा लाइट कम हो गई है तो इस वजह से ब्राइट लग रही है, लेकिन हाँ दोनों में जो है कुछ इस तरह की ही एलईडी आपको देखने को मिलती है। डीआरएल है ये पीछे भी और आगे भी दी गई है, जो कि इसके लुक को है ना काफ़ी सुंदर बना रही है, जो कि अच्छा लग रहा है। और टेल लैम्प भी आपको एलईडी देखने को मिलता है, जो कि सुंदर है, अच्छा जो है ये देखने में लगता है। बात की जाए दोस्तों इसके नीचे की तो यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर दिया गया है, इधर साइड में भी आपको रिफ्लेक्टर दिया गया है, पीछे Evtric की ब्रांडिंग है, यहाँ नंबर प्लेट आ जाएगी और मडगार्ड भी काफ़ी बढ़िया है, पीछे से पानी जो है अभी तक तो नहीं आया है, वरना यहाँ पे गंदा हो गया होता। मैं इस गाड़ी को लगभग जो है सौ किलोमीटर चला चुका हूँ, हल्के फुल्के पानी में भी चलाया, मतलब जहाँ सिटी में पानी वानी भरा होता है ना वहाँ पर भी चलाया, तो अभी तक तो पीछे पानी आया नहीं है। यहाँ देखते हैं तो यहाँ पे हल्का सा, यहाँ पे देख सकते हैं कीचड़ विचड़ है हल्का सा, तो हल्के फुल्के पानी में चलाया है लेकिन पीछे पानी आया नहीं है, तो ये जो है सही वर्क करता है। पीछे आपको किस तरह का डिस्क ब्रेक वगैरह जो है नहीं देखने को मिलता है, जो कि ठीक है, इसमें स्पीड भी इतनी नहीं है, एक्चुअल स्पीड इसकी थोड़ी सी कमी है, मतलब पचास के तो ऊपर है लेकिन साठ से ज़्यादा नहीं है, तो फ्रंट डिस्क से जो है काम चल जाता है। बात करें दोस्तों सीट की, तो सीट जो है कुछ इस तरह की देखने को मिलती है आपको, दो लोगों के लिए काफ़ी सही है और दो लोगों के लिए बैठने के लिए पर्याप्त है, मैंने ऐसा नोटिस किया, मैंने ऐसा देखा है। राइडर के लिए काफ़ी बढ़िया जगह है, पिलियन के लिए भी काफ़ी जगह आपको मिल जाती है। बात करें दोस्तों इसकी बूट स्पेस की, तो बूट को खोलने के लिए यहाँ से लेफ्ट करना पड़ता है, बूट ओपन हो जाता है। और ये जो है सीट है, और सीट के अंदर जो है कुछ इस तरह का बूट स्पेस देखने को मिलता है, ये कपड़ा रखा हुआ है। मैं क्या एक्स्ट्रा बैटरी लेके गया था Range Test में, तो इसमें लगा के लेके गया था ताकि इस पर स्क्रैच वगैरह ना हो। यहाँ पर आपको एम मिलती है, ये जो है आपको बूट लैम्प मिलता है, तो ये देख देख सकते हैं आप, इल्यूमिनेशन के लिए दिया गया है, ये तो काफ़ी अच्छी बात है। प्रैक्टिकल फीचर है बेसिकली ये, क्योंकि यार अंधेरे में आपको काफ़ी दिक्कत आती है सामान वामान निकालने में, तो ये जो है काफ़ी हेल्पफुल फीचर हो जाता है। और इसी में आपको जो है एक यूएसबी पॉइंट दिया गया है, जो कि आपको मोबाइल वगैरह चार्ज करने में काम आ सकता है। तो वैसे तो लोग काम करते नहीं, लेकिन हाँ इमरजेंसी में इसका यूज़ भी आप ले सकते हो। दोस्तों बात करें बूट स्पेस की, तो बूट स्पेस आपको डिसेंट मिल जाता है। इसमें मैं जो है बैटरी रख के लेके गया था, छोटी वाली जो छब्बीस एच वाली बैटरी वो रख के लेके गया था। और उसको खोलने के लिए आप इधर कीजिए इसको, ये जो है खुल जाता है इस तरह से। तो इस तरह से आप इसको जो है बाहर निकाल सकते हो, ये कवर है। और बात करें इसके अंदर की, तो यहाँ पे आपको जो है बैटरी अंदर लगी हुई है, इसको आप जो है यहाँ से अनप्लग करके निकाल सकते हो। तो ये जो कंपनी है वो है वोल्टा कंपनी है, और उसके बाद ऊपर जो है warranty भी लिखी हुई है बैटरी की, जैसे कि आप देख सकते हो। कंपनी आपको तीन साल की बताती है तो इसमें लिखा हुआ है छत्तीस महीने की warranty है और ट्वेंटी फोर प्लस ट्वेल्व जो है warranty आपको इसमें देखने को मिलती है। तो लिथियम आयन बैटरी है एनएमसी केमिस्ट्री के अंदर, तो कुछ इस तरह की आपको जो है बैटरी देखने को मिल जाती है, कंपार्टमेंट जो है इस तरह का देखने को मिल जाता है। practicality की और बात कर लेते हैं दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि बूट स्पेस आपको डिसेंट मिल जाता है। यहाँ पे जो है एक लीटर की वाटर बॉटल के लिए होल्डर दिया गया है, जो कि ईजिली आपको जो है बॉटल रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे जो है लगेज हुक दिया गया है। यहाँ पे भी थोड़ा बहुत स्पेस है जहाँ आप जो है कपड़ा वगैरह रख सकते हो। और यहाँ पे जो है चाबी लगाने की आपको जगह देखने को मिल जाती है, ऑन ऑफ यहाँ से कर सकते हो, हैंडल लॉक कर सकते हो और आप जो है बूट को भी ओपन यहीं से कर सकते हो। बात करते हैं दोस्तों इसके जो स्विच गियर वगैरह है उसके बारे में। तो यहाँ आप देख सकते हो, पहले इस गाड़ी को ऑन कर लेते हैं ताकि यहाँ पर भी कुछ चीज़ें आपको दिखा दें। दोस्तों बात करें लेफ्ट की, तो यहाँ पे आपको जो है हाई बीम लो बीम के लिए बटन दिया गया है। जो इंडिकेटर है वो यहाँ पर है, तो यहाँ ये जो बटन है हाई बीम लो बीम का है। इसके नीचे की बात करें तो ये जो है इंडिकेटर के लिए बटन दिया गया है, कुछ इस तरह से जो है यहाँ पे दिखाता है। ये राइट वाला यहाँ पे, लेफ्ट वाला यहाँ पे, बीच में रेडी दिखा रहा है कि गाड़ी चलने के लिए तैयार है, लेकिन अभी चलेगी नहीं क्योंकि साइड स्टैंड एंगेज है। अगर मैं रेस दूंगा, एक्सीलेटर करूँगा तो भी ये गाड़ी जो है आगे नहीं चलेगी। दोस्तों बात करें इसके नीचे के बारे में, तो यहाँ पर आपको हॉर्न का बटन देखने को मिलता है, जिससे आप बजा सकते हो, जो कि काफ़ी डिसेंट है। काफ़ी डिसेंट आपको हॉर्न जो है मिल जाता है। बात करें दोस्तों राइट हैंड साइड की, तो यहाँ पर भी कुछ बटन दिए गए हैं। ये जो है आपको, आपको मिल जाता है, इसमें आपको चारों इंडिकेटर जल जाते हैं, जो कि पार्किंग लाइट्स का है। तो जब गाड़ी खड़ी हो तभी इसका यूज़ करें, चलती हुई गाड़ी में इसका यूज़ ना करें दोस्तों। बात की जाए दोस्तों यहाँ की, तो ये जो है आपको मिलता है हेडलैम्प के लिए बटन, तो डी आर एल ऑन करना है तो डी आर एल ऑन कर सकते हो, और पूरा लेफ्ट कर दोगे तो जो है हेडलैम्प ऑन हो जाएगा। ये जो है पी बटन है, पार्किंग बटन है बेसिकली। और ये बटन जो है मैंने काफ़ी ट्राई किया, जैसे कि मैं इसको दबा के रखता हूँ ना तो यहाँ पे पी लिखा हुआ आता है, लेकिन तुरंत चला भी जाता है। तो पता नहीं कि, किस तरह दूसरी गाड़ी में किस तरह काम करता है, लेकिन इस गाड़ी में जो है काम नहीं करता। जैसे कि मैंने इसको दबाया तो पार्किंग ब्रेक जो है एंगेज होना चाहिए था, लेकिन आगे गाड़ी जो है चल जाती है। कुछ इस तरह से जो है ये काम नहीं कर रहा है, पता नहीं नई वाली गाड़ी में काम नहीं कर रहा है, पुरानी वाली में तो करता था। तो इसमें किस तरह का वन टू थ्री राइडिंग मोड भी नहीं है, तो वो नहीं होना नहीं होना बराबर है। मैं तो उसको इतना बड़ा कोई प्लस पॉइंट मानता नहीं हूँ। बाकी रिवर्स मोड आपको मिल जाता है, तो इसको बटन को दबाओगे, थ्रोटल खींचोगे तो गाड़ी जो है आपको पीछे भी जा सकती है। तो अच्छी बात है, कुछ लोगों के लिए हेल्पफुल फीचर जो है रिवर्स मोड हो जाता है। बात करते हैं दोस्तों सेंटर के बारे में। सेंटर में आपको जो है स्पीडोमीटर दिया गया है, कंसोल ये दिया गया है, और यहाँ पे क्या क्या मिलता है। लेफ्ट से शुरू करते हैं। बेसिकली यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हो गाड़ी रेडी है चालू होने के लिए, तो रेडी साइन होने के बाद जो है हम गाड़ी को चला सकते हैं। अभी हालांकि मैंने साइड स्टैंड एंगेज कर रखा है तो गाड़ी आगे जो है चलेगी नहीं तो इस तरह से। और अगर मैं साइड स्टैंड को हटा दूंगा तो ये गाड़ी जो है स्पीड पकड़ लेगी, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो सेंटर में आपको स्पीड दिखाएगा, ये जो है आरपीएम मीटर की तरह है, स्पीड इसमें लगी हुई है। और अगर हम यहाँ देखें तो ये जो है इंडिकेटर के लिए यहाँ पे लाइट दी गई है, यहाँ इंडिकेट करता है ये। और बात की जाए यहाँ की, तो यहाँ पे आपको ओडोमीटर दिखाया गया है, किस तरह का ट्रिप मीटर इसमें नहीं है, ना ही आपको इसमें वोल्ट मीटर देखने को मिलता है। यहाँ पर जो है बैटरी इंडिकेटर दिया गया है, यहाँ पे गियर लिखा हुआ है। यहाँ पे जो है जब हम ऑन ऑफ करते हैं ना तो ज़रूर वन टू थ्री कुछ लिखा हुआ आता है, लेकिन है इसमें कुछ भी नहीं। यहाँ बटन जो है गायब कर दिया गया है अब, जो कि नहीं आता है अब।
और कुछ वार्निंग लाइट जो गई दी गई है यहाँ पे, जैसे कि आप देख सकते हो मोटर में कुछ प्रॉब्लम है या फिर थ्रोटल में दिक्कत है या फिर पार्किंग ब्रेक जो है एंगेज आप करते हो तो जैसे कि ये देखो यहाँ पे साइन आ जाता है इस तरह से। बाकी ब्रेक आप दबाते हो तो कुछ इस तरह से जो है यहाँ पे इंडिकेशन आ जाता है। और नीचे की बात की जाए तो यहाँ पे जो है Evtric है और ये इल्यूमिनेटेड है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पर है ना कुछ design एलिमेंट जो है ये अच्छा लग रहा है, पूरा बॉडी कलर दिया गया है ना तो ये अच्छा लग रहा है। जनरली यहाँ पे मैट ब्लैक वगैरह आता है तो वो उसकी जगह ये बॉडी कलर जो है थोड़ा सा प्रीमियम लुक दे रहा है। यहाँ पर जो है ब्लैक है तो वो कॉन्ट्रास्ट में अच्छा भी लग रहा है। तो कुछ इस तरह का जो है इसका वॉक अराउंड था दोस्तों। बाकी कोई चीज़ छूट गई हो तो कमेंट करके क्वेश्चन कर लीजिएगा दोस्तों। बाकी जैसा कि आप देख सकते हैं इसका जो हेडलैम्प है काफ़ी सही है और नाइट में भी इसका हेडलैम्प जो है काफ़ी अच्छा लुक देता है, तो उसका लुक जो है मैं डाल दूंगा यहाँ पे, तो वो भी काफ़ी अच्छा लगता है रात को। और जैसा कि आप देख रहे हो सुंदर तो ये गाड़ी लगती है। बाकी आपका जो ओपिनियन है आप मुझे कमेंट में ज़रूर SHARE कीजिएगा। तो दोस्तों मैं पहुंच चुका हूं Evtric के शोरूम पर और स्वागत है सर हमारे video में, और धन्यवाद बहुत बहुत आपने हमें गाड़ी दी और कस्टमर्स तक जो है अच्छे अच्छे वीडियोस पहुंचाने के लिए मदद की। तो सर कुछ सवाल हैं मेरे इस गाड़ी के बारे में जो कि मैं आपसे क्वेश्चन करना चाहूँगा, और वो सवाल जैसे कि warranty के बारे में। सर इसमें किन किन पार्ट्स पे कितनी warranty मिलती है?
सर इस पे जो warranty मिलती है, एक तो बैटरी है, कंट्रोलर है, चार्जर है, मोटर है, इन पार्ट्स पे कंपनी की तरफ से warranty मिलती है।
हम्म जी।
बैटरी पे हम टू प्लस वन की warranty देते हैं।
जी।
मोटर, कंट्रोलर, चार्जर, इन पे हम वन ईयर की warranty देते हैं।
वन ईयर की। और जो बैटरी पे पानी से रिलेटेड कोई warranty थोड़ी ना आती है?
सर वाटर डैमेज की warranty नहीं होती, वाटर डैमेज warranty में क्लेम नहीं होगा,
जी। तो ये बात ध्यान रखने योग्य है कि वाटर डैमेज की वैसे कोई भी कंपनी जो है वाटर डैमेज की साफ साफ सर्विस बुकलेट में लिखा होता है कि वाटर डैमेज या फिर फिजिकल डैमेज की warranty नहीं होती है।
नहीं होती है,
आपको उठा के फेंक दोगे और कहोगे warranty है दे दो, तो ऐसा नहीं होता है सर, है ना?
नहीं होता है।
और बाकी बात करें सर प्राइस की, हमने जैसा कि देखा इसमें तीन वेरिएंट आते हैं, अड़तालीस छब्बीस, अड़तालीस इकतीस और अड़तालीस और थर्टी नाइन एच, तीन वेरिएंट आते हैं। तीनों का जो क्या प्राइस रहेगा ऑन रोड आप बता दें।
ऑन रोड इसके अंदर हम अगर फोर्टी नाइन थर्टी नाइन की बैटरी डालते हैं, forty eight volt thirty nine H, तो हम इसको वन लाख सिक्सटीन थाउजेंड में करते हैं।
thirty nine H जी। अच्छा
इसके अंदर हम वन प्लस फोर का इंश्योरेंस और आर टी ओ चार्जेस सब इंक्लूड करके ऑन रोड पड़ती है।
जी। और अगर हम देखें जो थर्टी वन एच वाली बैटरी है उसके साथ
थर्टी वन अभी अब हम ऑप्शन में रख रहे नहीं हैं, हम फोर्टी एट ट्वेंटी सिक्स रखते हैं। फिर वो नाइन्टी एट थाउजेंड की पड़ती है।
फोर्टी एट ट्वेंटी सिक्स रखते हैं। अगर हम बात करें सर इसमें स्टेट सब्सिडी की,
स्टेट सब्सिडी सर इसके अंदर टेन थाउजेंड के अप्रोक्स आ जाती है।
दोनों ही वेरिएंट में या फिर दोनों में अलग अलग आती है?
दोनों ही वेरिएंट में नहीं, दोनों ही वेरिएंट में सेम सब्सिडी है।
सेम सब्सिडी है। तो कुछ इस तरह की जो है स्टेट की सब्सिडी मिल जाती है। राजस्थान गवर्नमेंट की सब्सिडी की हम बात करें, अगर आप किसी और स्टेट से देख रहे हो तो वो जो है वहाँ की सब्सिडी अलग होती है। जैसे मध्य प्रदेश में तो कोई सब्सिडी भी नहीं है, तो वहाँ जो सब्सिडी आपको नहीं मिलती है। बाकी अलग अलग स्टेट की अलग अलग सब्सिडी होती है। तो Evtric का जो शोरूम है अभी यहाँ टोंक में नया खुला है। अगर आप यहाँ आना चाहते हैं तो जो एड्रेस है वो माधोपुर रोड से आप अगर आएंगे तो सीधा सीधा जो माधोपुर सर्किल है उधर की तरफ आएंगे तो आपको राइट साइड में मिलेगा।
श्याम इलेक्ट्रिक मोटर्स के नाम से ये शोरूम है और सर यहाँ पे मिलेंगे मुकेश जी आपको। और सर का नंबर जो है मैं आपको यहाँ पे दे दूँगा और वीडियो के शुरू में भी मैंने आपको नंबर दिया है। और अगर आप ऐसे कॉपी पेस्ट करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ का एड्रेस और नंबर दिया है, आप जो है इजीली पहुँच सकते हैं यहाँ पे। अगर आप टोंक से हैं टेस्ट राइड ज़रूर लें यहाँ पे आके। और सर बहुत बहुत धन्यवाद, आपने गाड़ी वाड़ी दी।
ठीक है, थैंक यू.
और फ्यूचर में भी जो है हम चाहेंगे कि अगली जो भी गाड़ियाँ वगैरह मिलती रहे और सर हमारे साथ चैनल पे आते रहें। और सर कुछ कहना चाहेंगे आप?
अब हमारे पास में एक इसमें Evtric में राइज भी है, बाइक मॉडल, वो आपको डिस्प्ले करवाते हैं।
राइस बाइक आई जी जी।
और वो
बिल्कुल, अगले वीडियो में आप जो है आने वाले वीडियोस में वो भी देखेंगे।
टोंक शहर की जो पहली बाइक है वो Evtric राइज आई है यहाँ पे टोंक में।
बिल्कुल बिल्कुल। अगर आप टोंक से हैं तो ज़रूर यहाँ पर आके एक बार टेस्ट राइड ज़रूर लीजिएगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको जो वीडियो है पसंद आएगा। और दोस्तों कोई कंफ्यूजन चल रहा है आपके दिमाग में, आप electric scooter को खरीदना चाहते हैं, दो तीन ऑप्शन में कंफ्यूज हैं, तो आप मेरी हेल्प ले सकते हैं। आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, इजीली हम जो है बात कर सकते हैं। या आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी क्वेश्चन कर सकते हैं, वहाँ पर भी हम जो है बात करने की कोशिश करेंगे, रिप्लाई करने की मैं पूरी पूरी कोशिश करता हूँ। और दोस्तों कोई भी सवाल है कमेंट जरूर कीजिएगा, इस गाड़ी के बारे में या किसी और गाड़ी के बारे में कोई भी क्वेश्चन है आपका कमेंट जरूर कीजिएगा। और दोस्तों अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबा देना, नोटिफिकेशन को ऑल कर देना, ताकि मेरे वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिल सके। इसके जो है काफ़ी सारे वीडियोस आने वाले हैं और जो आ गए हैं उनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जो Playlist मैंने बनाई हुई है, जो भी मैंने वीडियोस बनाए हैं electric scooters के ऊपर, इनके Range test के ऊपर, आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Instagram आईडी का लिंक भी जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो पहला लिंक होगा वो Instagram का ही होगा, तो वहाँ जाके फॉलो जरूर कर लीजिएगा। मिलेंगे दोस्तों फिर से किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, ride safe ride hard, जय हिंद जय भारत, बाय बाय।